स्वामी सत्यानन्द सरस्वती ने योग निद्रा का आविष्कार किया। इस अभ्यास का अन्वेषण करने के बाद उन्होंने योग निद्रा पर अनेक प्रयोग किए। सर्वप्रथम उन्होंने इसे स्वयं पर अपनाया और तब अन्य लोगों पर। आइए सुनते हैं उन्हीं के शब्दों में योग निद्रा पर उनके सबसे दिलचस्प प्रयोग का वर्णन। मेरा सबसे दिलचस्प प्रयोग एक छोटे से बच्चे के साथ था, जो मेरे आश्रम में संन्यास के लिए आया था। मैं उसे स्कूल भेजना चाहता था, परंतु उसने साफ मना कर दिया। वह बहुत शरारती लड़का था, पूरी तरह से बंदर था। सारा दिन वह वस्तुओं को तोड़ता फोड़ता रहता, मेहमानों को तंग करता और दुर्घटनाओं को जन्म देता रहता। अंततः वह आश्रम के लिए इतना बड़ा दायित्व हो गया कि मैंने उस पर योग निद्रा का प्रयोग करने का निर्णय लिया। मैं उसके सोने के लगभग तीन मिनट बाद उसके पास बैठकर गीता के पंद्रहवें अध्याय का पाठ करने लगा। फिर जब वह सुबह उठता तो मैं उसे वही अध्याय पढ़वाता जिसे वह बेमन से पढ़ता। एक सप्ताह बाद उसे वह पूरा अध्याय कंठस्थ हो गया। इसमें सफलता मिलने पर मैं उसे अन्य ग्रंथ भी पढ़ाने लगा और इस प्रकार जब वह गहरी निद्रा में सो रहा होता, तब मैं उसे श्रीमद् भागवत, उपनिषद, Bible, Quran, English, Hindi, Sanskrit, जो कुछ मुझे आता था उसे सिखाने में सफल हुआ। अब वह लड़का 21 वर्ष का है। मैंने उसे अमेरिका भेज दिया है। वह ग्यारह भाषाएँ बोलता है तथा अंग्रेजी में मुझसे बेहतर लिखता और व्याख्यान देता है, जबकि वह स्कूल कभी नहीं गया। उसका संपूर्ण अध्ययन और शिक्षा उन दो वर्षों की अवधि में हुई जब मैं उसे योग निद्रा में सिखा रहा था। उसे यह याद भी नहीं है। इसका मतलब है कि जब तुम सो रहे होते हो तब तुम उस मुकाबले अधिक सीख सकते हो जब तुम जगे होते हो। और इस प्रकार हम योग निद्रा का उपयोग मन के क्रम विकास के लिए करते हैं।
योग निद्रा की अवस्था में मन असाधारण रूप से ग्रहणशील होता है। भाषाओं और अन्य विषयों को शीघ्रतापूर्वक सीखा जा सकता है। वास्तव में किसी भी उपलब्धि को प्राप्त करने के लिए मन को संचालित करने में योग निद्रा का उपयोग किया जा सकता है। यही महान योगियों और स्वामियों की असाधारण उपलब्धियों का रहस्य है।